नवश्कार दोस्तों यदी आपके अंदर शिकर पतन की समस्या है और उसके बीचे जो कोज है वो ग्लास ओ पैनिस की हाइपर सेंस्टिविटी है तो मैं आपको एक बहुत आसान गरेलू नुक्सा बताऊंगा अगर आप उसका उप्योग करेंगे तो आपको बहुत अच्छा का फाइदा मिलेगा देखो सबसे बड़ी बात है यदी आपके अंदर हाइपर सेंस्टिविटी है ग्लास ओ पैनिस के अंदर की टच करते ऐसे स्टिमनेशन होते हैं या अलगा सा क्या है कि यह जो ग्लास ओ पैनिस है यह धका रहता है जब धका रहेगा कोई पार्ट उसको आप ऊपर नहीं करेंगे साफ नहीं करेंगे तो उस केस के अंदर उस पार्ट के अंदर सेंस्टिविटी होना बहुत ही समन्या बात है पहली बात यह मैं आपको बताता हूँ कि इसको रेगलर वाश करो आप इसको साबून से डंग से वोश करो आप नमबर दो इसको यदी आपको एलम या फिटकडी मिल जाती है जो शेविंग करने के दावाण यदि कट लग जाता है उस पर लगाती है तो वह आप लेके उसको भी हलके आप से उससे भी वोश कर सकते हो वो भी एक परकार से इसके अंदर हाइपर सेंस्टिविटी को कम करेगा इसके अलावा आप इसके उपर क्या है कि coconut oil लगा तो इसको कुछ टाइम के लिए आप ओपन रखेंगे तो इसकी हाइपर सेंस्टिविटी अब वो कम हो जाएगी और इसके अलावा एक बैस्ट ऑप्शन यह है कि जब भी आप समन्न मताओ तो थोड़ा सा हलका सा मोटा जो हलका सा कॉन्नों हो उसका उपयोग करो जिससे कारण इसके अंदर जो भी सेंस्टिविटी है वो काफी कम हो जाएगी जिससे आपको प्री मैचरी जो कोलेशन या शिगर बतन में फाइदा मिलेगा जान्यवाद